नमस्कार पतिकर अपकोम में आपका स्वागत है निमारी रसुई में हम पहुचे हैं सुभास नगर की दिपाली मारगंडे की यहां यह हमें हरा बारा वेच कबाब बनाना सिखाएंगे यह हरा बारा कबाब जो है खासकर बच्चों की पसंद है क्योंकि इसमें सारी सब्जिय अब बनाना सिखाएंगे नमस्कार मैं आपके सामने बनाने जा रही हूं हरा बरा वेच कबाब जिसमें कई सारी सब्जियों का यूज किया जाता है और उन सब्जियों को कद्दू कस करके उन्हें मिक्स किया जाता है सबसे पहले हमने लौकी गाजर फुल गोबी पत्ता ग करके यहां रखी है इसको डेकोरेट करने के पहले हम उसमें कुछ मसाले मिलाएंगे उसमें हम मकी काटा बैसन मेटा आरा रोड और प्याच हरी धनिया कटीवल मिर्च शकर नीम्बू हिंग जीरा जीबर्या लाली अब हमारी नेक्स्टेप यह होगी कि हम सारी सब्जियों क अच्छी तरह से कर लें अब हम सारी सब्जियों को इंक्लूट करेंगे एक बावल में और उसमें धीरे-धीरे सारे मिसाले अच्छी तरह से मिलाएंगे मतलब इसकामें पेस्ट बनाना है जी जिसे हम आटे के अच्छी तरह से मिलाके रखते हैं और उसकी लोई बनाते हैं छोटी सी फुर्ट उसी तरह से यह हमारा बनेगा अब बाकी जो चीजेहें जो मक्य का आटा है सारी चीजेहें उसको किस हिसाब से हम लोग मिलाएंगे जेसे अगर हमने एक बाउल फिल भूरा भूभी प्ताम फिचल अगर हैं तो वन टेबल स्पून ह्मकी का याटा और पेसन लेहे दिस नहीं तो इसमे आप आले में झरे घुछी तो थोड़े करके डाले मिदो इसमें मेर्दा और थोड़ा सा आरा रो यह दोनों की मात्रा थोड़ी कम रखी जाएगी लाइक वन टीस्पूं अब इसमें थोड़ा सा हम हरी दम्या मतब यह स्वादी स्टिके साथ साथ स्वादब भी है यह बच्चे जो बच्चे जो बच्चे साथ से चड़ते हैं वह इसमें पुर्टी जो जाएगी जी पिल्कुल जी यह क्या मिक्स करने हमें से यह इसमें कुछ पानी भी रालना होगा नहीं नहीं इसमें जो सब्जियां है उनका पानी अपने आप ही इतना रहता है कि वह हमें एक आटे की तरह बावल बन जाएगा एक अच्छा पेस्ट बन जाएगा जी अब हम क्या गरें है अब हम हमारे मिक्स्चर में थोड़ा सा डर्मरिक पाउडर लाग मिर्च पाउडर जीरा सौफ और नमक स्वाद अनुसार सारे चीज़े डालेंगे और उस सब डालने के बाद हमारे पेस्ट कुछ इस तरह से दि के लिए हरी चक्टी में चक्टी में हएं तरह कन दिए रुच पिसना है यह तो ददर दर चक्टी में पाई कर दो कर दो किया हमारा तेल गरम हो चुका है जी अब हमारा तेल अब हो चुका है और अब मिस्की ठीकी बनाएंगे एक बार में कितनी टेकी हम डाल सकते हैं कडाई में 4 टु 5 के समधिग उसे कुछ इस तरह से तेली के और लपिटना है जी है और हम यह चार से पांच टेकी है अब हम इन्हें दिफ प्राइब करेंगे ऑके क्या धिमियाच में करना है या जी इसे बैलकूल धिमियाच पे करना ह ताकि इसके अंदर तक जो पुरी तरह से पक जाएं ताकि क्रिस्पी होने के कारण बच्चे इससे स्नेक्स के रूप में भी खा सकते हैं लबब एक से दो मिट में चाली है ना त्राइल जाएगी जी कि इसको क्या है अच्छा इसे पड़ना जारू भी है दोनों तरह से पकाना है नहीं तो यह चिपक जाएगा यह बंते-बंते खुश्बूच ली अच्छे आरी तो फिर ठाने में टेस्ट कैसा होगा अब आप खाके बताएगे लिए टिक्या लबब तयार है हमारी जी हमारी टिक्या लबब तयार है और उसे हम एलुएनियम फॉयल में निकाल रहे हैं ताकि यह लबब तया लब दौक कर चुके अच्छा अब अब इसे गानिशिंग करने के लिए बच्चों को और लचीला दीखें और प्रेक्टिव चीज को देखर ज़नरली बच्चे ज्यादा ट्रेक्ट होते हैं इसलिए आम उनके हिसां से ट्रेक्टरेट करेंगे जनरली बच्चे ट्रमाटर और अनार के दाने इस यह यह थोड़ा सा प्याज थोड़ा सा प्याज थोड़ा से ट्रमाटर जी हमें कश्मीडी से यह भी दिख रही है जी हम भी थोड़ी सी डालेंगे कि सेकंड लास्ट अनार के दाने जी है कि अब हमारा यह हरावरा वेज कबाप बिलकुल खाने के लिए तयार है और उसे में टेस्ट कर्वाने जा रहे हूं संज़ जी को करी 45 मिट का इंतजार किया है टेस्टी हरे बरे वेज कबाप को बनने के लिए अब इसका टेस्ट देखते है कि क्या कैसा के टेस्ट है कि काफी टेस्टी है जैसे खुश्बू आ रहे थी बनते बनते उसी लिहास से यह बना है खासकर बच्चे इसे पसंद करेंगे दिपाली पतिकर लॉटकॉम के साथ जोड़ी उनने अच्छी रेस्पी बताई हुसके लिए उनका थैंक्स केमरा बरसंद र्यास सागर के साथ संजेद उबे खंडवा का थिए